हम लोग इसके पहले पढ़ चुके हैं क्वेश्चन नंबर आठ तक, तो इसमें देख लीजिए पहले इसका जो है राइट आंसर। इसमें जो है सभी बाहर बाहर की तरफ ये लाइन बना हुआ है, खींचा हुआ है, कटा हुआ है, और ये बीच से कटा हुआ है। इसमें भी जो है बाहर से मतलब जो इसका बाहरी छोर है वहाँ से कटा हुआ है, और इसमें भी बाहरी छोर पे कटा हुआ है, लेकिन यहाँ पे बीच में कटा हुआ है, या ये सोच ये मान लीजिए कि ये लाइन बना हुआ है। तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये इसमें बाहर है और इसमें अंदर है, तो इस वजह से इसका आंसर यही यही जो है दूसरा वाला सही है, क्योंकि ये अलग है, बाकी सभी में समानता दिख रहा है। अब हम लोग देखेंगे, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, ठीक है। हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आप लोगों को नौ दिख रहा होगा। तो हम इसको पेपर पे ड्रॉ पहले से कर लिए हैं आप लोगों को समझाने के लिए, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। और हमको बनाना पड़ रहा था तो इस वजह से टाइम ज़्यादा लग रहा था, इस वजह से मैं पहले से ही पेपर पे ड्रॉ कर लिया हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकूँ और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा सकूँ क्वेश्चन, क्योंकि कल जो है आठ ही क्वेश्चन हुआ था, तो आज मैंने इस पर ड्रॉ कर लिया है ताकि समय बच जाए, ठीक है। तो नौवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन जो है इसमें देखिए ये पहला ऑप्शन है, पहला हुआ, ये दूसरा है, ये तीसरा है और ये जो है चौथा है, ठीक है। ये चौथा क्वेश्चन है, मतलब ऑप्शन है। तो इसमें सभी विकल्प, ये चार विकल्प दिए हैं, इसमें से जो अलग होगा उसी को हम लोग आंसर लगाते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग इसका इसका जो है हम लोग भुजा गिनेंगे। तो ठीक है, हम लोग भुजा गिन के पहले देखते हैं, क्योंकि हम लोग इसके पहले देख चुके हैं। तो एक, ये दो, ये तीन, तो इसमें भुजा जो है, भुजा, भुजा की संख्या कितनी है, तीन। इस वाले में भुजा की संख्या तीन है और ये दो तीर लगे हुए हैं, एक दो, तो ये तीर है, तो आप तीर कर लीजिए, तीर, तीर की संख्या कितना है, दो, ठीक है। ये एरो यानी कि तीर की संख्या दो है। अब इस वाले को देखेंगे, इस वाले में ठीक है, इसमें भुजा गिनेंगे पहले, एक दो तीन चार, ये चार भुजा है यानी कि आयत बना हुआ है। तो इसमें भुजा, भुजा की संख्या कितनी है, चार, और इसमें तीरों की संख्या एक दो तीन चार, तीर भी जो तीर है, तीरों की संख्या कितनी है, चार, तो भुजा भी चार और तीर भी चार, ठीक है। अब हम लोग इसमें देखेंगे, इस वाले में, इसमें एक, दो, तीन और ये चार, तो इसमें भुजा, भुजा की संख्या कितनी है? चार, आप लोग को दिख रहा होगा भुजा की संख्या चार, और तीर की संख्या एक, दो, तीन, तो ये तीर, तीर की संख्या कितनी है? तीन, तीर की संख्या है तीन, ठीक है। अब हम लोग इसमें गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो इसमें भुजा जो हो गया, भुजा, भुजा की संख्या कितनी है? पाँच, भुजा की संख्या पाँच है, और इसमें तीर की संख्या एक, दो, तीन, चार, तो तीर की संख्या कितनी है? तीर की संख्या चार। तो बच्चों अब हम लोग इसमें देखेंगे कि इसमें कर क्या रहा है, मतलब हम लोग अंतर इसमें ढूंढेंगे कैसे। तो इसमें देखिए, इसमें भुजाओं की संख्या कितनी है? तीन है, और इसमें तीर, तीर दो है, यानी कि जितनी भुजा है उसमें एक जो है कम है तीर, ठीक है। इस वाले में देखेंगे, इस वाले में देखेंगे चार भुजा है और चार तीर है, तो ये फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। अब इसमें देखेंगे, इसमें एक, दो, तीन, चार, भुजाओं की संख्या कितनी है? चार, और तीरों की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, तीन, यानी कि जितनी भुजा है उससे एक कम तीर है, ठीक है। इसमें भी यही फॉलो किया है और तीसरे वाले में भी वही फॉलो कर रहा है। इसमें देखेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि भुजाओं की संख्या हमने लिख लिया है पाँच है और तीरों की संख्या चार है। अब इसमें भी वही कर रहा है, मतलब जितनी भुजाएं हैं उससे एक कम तीर है, तो यानी कि इसमें फॉलो कर रहा है चौथे नंबर में, तीसरे नंबर में और पहले नंबर में। लेकिन ये जो है दूसरा नंबर जो है इसमें फॉलो नहीं कर रहा है, इसमें चार संख्या है, भुजाओं की संख्या चार है और तीरों की संख्या जो है कितनी है, इसमें भी चार है, तो जबकि होना चाहिए था तीन, तो इस वजह से ये गलत है और हम लोग राइट आंसर इसी को लगाएंगे। ये तीनों फॉलो कर रहा है, एक, तीन और चार, ये तीनों फॉलो कर रहा है और ये वाला फॉलो नहीं कर रहा है, इस वजह से इसका आंसर हम लोग यही लगाएंगे। यही जो है ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा था, यानी कि हम लोग जो समानता ला रहे थे उसमें वही मैच नहीं कर रहा था, इस वजह से आंसर आप लोग यही लगाएंगे। उम्मीद करते हैं समझ में आ रहा होगा। तो हम लोग अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ पे दिख रहा होगा आप लोगों को, ये है क्वेश्चन दसवां, दसवां क्वेश्चन। यहाँ पे, अ, जो है, अ, वृत्त बना हुआ है, बीच में कटा हुआ है, फिर यहाँ पे, अ, वर्ग बना हुआ है, अ, त्रिभुज दो बना हुआ है। तो आइए हम लोग इसको ड्रॉ किए हैं, हमने ड्रा किया है पहले से ही इसको, और हम इसको समझाएंगे। आज हम पहले से ही थोड़ा सा ड्रॉ कर लिए हैं ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकें, ठीक है। तो आप लोग पढ़िए अच्छे से। तो इसमें देखिए, इसमें वृत्त है, ये ऑप्शन नंबर एक है, ये दो है, ये तीन है और ये चार है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे इसमें क्या कर रहा है, सभी में सभी में क्या कर रहा है, हम लोग को दिख रहा होगा इसमें जो है समानता क्या दिख रहा है, लाइनों की संख्या। लाइन एकदम देख लीजिए, ये जो पैरेलल समांतर बना हुआ है, लेकिन इस साइड में, फिर इसमें भी वही चीज़ किया है, सेम टू सेम इसी साइड में बना हुआ है, इसमें भी वही किया हुआ है। ये त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है, ये वृत्त है, ये चतुर्भुज है। तो अगर भुजाओं भुजाओं के आधार पे देखेंगे तो ये आंसर सही हो जाएगा, लेकिन अगर इसके आधार पे देखेंगे, इसका मतलब जो है लाइनिंग इस प्रकार से किया गया है और इन सभी का इस प्रकार से किया गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको, इसका आंसर जो है क्या लगाएंगे, सबसे अच्छा सबसे ज़्यादा सेटिस्फाई कौन है, ये वाला, ये वाला, ये वाला अलग लग रहा है, क्योंकि हम लोग इससे ये आकार क्या बना हुआ है इससे कोई हम लोग को फ़र्क नहीं पड़ता है। इसको इसमें इसमें समानता ये दिया है कि ये जो समांतर रेखाएं बनी हुई हैं दो, सभी में देखिए एक ही एक, मतलब जिस प्रकार से इसमें बना हुआ है इसी प्रकार से इसमें बना हुआ है और उसी प्रकार से इसमें भी बना हुआ है, लेकिन इस वाले में ये रेखाएं ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं, बाकी सब इधर से इधर जा रही हैं। ठीक है, आप लोगों को ये समानता दिख रही होंगी, तो इस वजह से यही अलग लग रहा है, तो आंसर यही लगाएंगे हम लोग। ठीक है, दसवें में यही है। हमने ऐसे ही क्वेश्चन वाइज करके क्वेश्चन को जो है ड्रॉ कर लिया है, तो हम लोग अब बुक नहीं देखेंगे, हम इसी पे समझाएंगे आप लोगों को, और आप लोग इसी पे आप लोग अच्छे से समझिए, क्योंकि मैंने क्वेश्चन नंबर लिख दिया है, तो जिसके पास अरिहंत की किताब है और उसमें अगर देखेंगे तो एकदम क्वेश्चन वाइज क्वेश्चन सब मैच करेगा। ठीक है, तो आप लोग इसी में देखते रहिए। तो इसमें देखिए, इसमें क्या है, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में इसमें एक तीर बने हुए हैं, पहले तो ऐसे सीधे बना हुआ है, फिर इसके बाद बीच से कटा हुआ है, फिर ऊपर एक तीर, एक तीर नीचे। ठीक है, और यहाँ पे दो बिंदु लगा हुआ है, और इसमें भी वही किया है। चलो ये ऑप्शन नंबर एक है, ये ऑप्शन नंबर दो है, ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर चार। ठीक है, ये चार ऑप्शन है, तो हम लोग को इसी में से अलग करना है एक, इसमें से कौन अलग है हम लोग वही देखेंगे और आंसर के रूप में उसी को लगाएंगे। ठीक है, तो हम लोगों को इसमें इसमें हम लोग देखेंगे क्या कर रहा है ये। देखिए इसमें ये ये जो लाइन खड़ी लाइन है और ये जो है इस प्रकार से तीर लगा हुआ है और बीच से कटा हुआ है, तो इस इस लाइन के इस साइड में एक बिंदु है और इस साइड में एक बिंदु है। ठीक है, पहले में इसमें ये देख लिए। अब हम लोग फिर वही देखेंगे, वैसे ही लगा हुआ है और इसमें आ, ये लाइन खड़ी बनी हुई है और इसको मतलब कटा हुआ है आधे पर से, आधे से, और ऊपर तीर लगा हुआ है, नीचे तीर लगा हुआ है, जैसे इसमें था ऐसे इसमें है, लेकिन बिंदु इसी लाइन के एक बिंदु इस साइड में है, एक बिंदु इस साइड में है, ठीक है। इसमें और इसमें लगभग समानता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब फिर से यही खड़ी लाइन इसमें तीसरे वाले में, और तीर बना हुआ है, बीच से कटा हुआ है, फिर से तीर लगा हुआ है, और इस खड़ी लाइन के एक साइड में इस ओर बिंदु लगा हुआ है और एक साइड में इस ओर बिंदु लगा हुआ है। चलिए ठीक है, ये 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 देखिए, ये लाइन जो है हमको डिसाइड करवा रहा है कि एक बिंदु इस साइड में लगाना है, एक बिंदु इस साइड में लगाना है। तो हम लोग यही बिंदु पकड़ लिए हैं, यानी कि इसमें जो है बिंदु, तीर तो सभी में समान लगे हुए हैं, तो तीर से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बिंदु से फ़र्क पड़ रहा है क्योंकि बिंदु बदल रहा है, एक ऊपर लगा हुआ है, एक नीचे लगा हुआ है, फिर एक इधर उधर लगा हुआ है। लेकिन ये अब हम लोग इसको पकड़ेंगे, अब इसके एक इस पार लगा हुआ है, एक इस पार लगा हुआ है, इसमें एक इस पार लगा हुआ है, इस, इसमें भी एक इस पार लगा हुआ है, ऐसे इसमें भी किया हुआ है। लेकिन चौथे ऑप्शन में देखिए हम लोग, हम लोग अब चौथे में देखेंगे, चौथे में क्या कर रहा है, खड़ी लाइन बना हुआ है और बीच से कटा हुआ है, एक तीर ऊपर लगा हुआ है, एक तीर नीचे लगा हुआ है। इसमें क्या कर रहा है ये, इसमें ये ये खड़ी लाइन के एक बिंदु इस साइड में होना चाहिए था, कहीं भी होना चाहिए था, और एक, एक बिंदु इस साइड में होना चाहिए था, लेकिन इस लाइन के जो है आ, इसी साइड में, एक ही साइड में दोनों बिंदु लगा दिया है, ठीक है, एक ही साइड में दोनों बिंदु लगा दिया है, इस वजह से ये जो है अलग है और हम लोग आंसर के रूप में इसी को लगाएंगे, ठीक है। जो अलग रहता है उसी को हम लोग आंसर लगाते हैं। तो आंसर कौन सा है, आंसर चार नंबर, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह दिख रहा होगा आप लोगों को, तो ये ऑप्शन एक है, ऑप्शन दो है, ऑप्शन तीन है और ऑप्शन नंबर चार है। तो ये आप लोगों को दिख रहा होगा अच्छे से, चार ऑप्शन बना हुआ है। तो इसमें, इसमें क्या कर रहा है ये, इसमें से एक, एक जो है आयत है, ये भी आयत ही है, बर्ग, बर्फी की तरह बना हुआ है, और ये त्रिभुज है, और इसमें भी ये जो है ये भी बर्फी की तरह बना हुआ है, आयत ही है, आयत नहीं इसको वर्ग कहेंगे, आप कुछ भी कहेंगे, बट ये जो है वर्ग वो होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं और प्लस कोण भी बराबर होता है, वो वर्ग होता है। आयत भी वैसे ही रहता है, लेकिन एक दो बिंदु, दो भुजाएं बराबर होती हैं, दो बिंदु बराबर होती हैं। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, तो इसमें देखिए हम लोग पहले क्या करते हैं, पहले हम लोग इसमें कुछ दिख रहा नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसको क्या करेंगे, भुजा गिनेंगे, एक दो तीन चार। तो इसमें कितना है भुजाओं की संख्या, भुजा कितनी है, भुजाओं की संख्या कितनी है, चार। इसमें भुजाओं की संख्या चार है। इसमें देखेंगे एक दो तीन चार, इसमें भुजाओं की संख्या कितनी है, भुजाओं की संख्या कितनी है, चार। अब इसमें देखिए एक दो तीन, इसमें कितनी है भुजाओं की संख्या, भुजाओं की संख्या कितनी है, तीन, इसमें भुजाओं की संख्या तीन। इसमें देखेंगे एक दो तीन चार, तो इसमें कितनी भुजाओं की संख्या है, चार।
ठीक है, अब देखेंगे हम लोग, इसमें चार है, इसमें चार है, इसमें चार है, सभी में तीन में चार है, लेकिन इस वाले में तीन है, तो इसमें तीन है, इस वजह से हम लोग उत्तर के रूप में इसी तीन को लगाएंगे। समझ में आ रहा होगा आप लोगों को कि हमने उत्तर इसको क्यों लगाया है, क्योंकि इसमें जो है भुजाओं की संख्या तीन है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पे आप लोगों को अच्छे से सेट कर दे रहे हैं ताकि अच्छे से दिख सकें, तो ठीक है। यहाँ पे देखेंगे हम लोग, यहाँ पे यह क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर दो, तीन, चार, ये ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर है ये सब, ठीक है। तो इसी में, इसमें देखिए, इसमें एक वर्ग जैसा बना हुआ है, बीच में ऐसे गोला बना हुआ है, फिर यू के आकार का यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। फिर वैसे इसमें भी बना हुआ है, इसमें जो है वी के आकार का बना हुआ है, ऐसे सेम टू सेम इसमें बना हुआ है, इसमें भी यू के आकार बना हुआ थोड़ा सा बड़ा है, और इसमें भी बना हुआ है, से ऐसे उसमें भी बना हुआ है, और यू के आकार का नीचे इसमें बना हुआ है। सभी में देखिए किसी ना किसी प्रकार से ये वाला यू, ये वाला और ये वाला समान दिख रहे होंगे, लेकिन ये जो है सभी यू के आकार के दिख रहे हैं, लेकिन इसमें वी के आकार का दिख रहा है। ये जैसे तीर बनता है चोखार जैसा, चोख जैसा, जैसे आ, क्या कहते हैं इसको, आ, नोक जैसा, जिसको नोक बोलता है, बोलते हैं, तो उस हिसाब से आंसर के रूप में इसमें यू है, यू है, यू के आकार का बना हुआ है, इसमें वी के आकार का बना हुआ है, इस वजह से हम लोग उत्तर के रूप में इसी को लगाएंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आ रहा होगा। यदि आप लोगों को कुछ समझ में ना आए तो आप लोग कमेंट कमेंट करेंगे ताकि हमको पता चल सके कि आप लोगों को क्या समझ में नहीं आ रहा है। इसमें हम सुधार करेंगे और अच्छे से फिर से समझाने का प्रयास करेंगे इस ताकि आप लोगों को अच्छे से आ सकें, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह में देखेंगे, इसमें ये बॉक्स बना हुआ है, चार बॉक्स के अंदर चार तीर लगे हुए हैं, दो तीर ऊपर, दो तीर नीचे, इसमें दो तीर इस साइड में, दो तीर इस साइड में, इसमें दो तीर ऊपर, दो तीर नीचे, ठीक है। सभी में तीर बना हुआ है, बॉक्स बना हुआ है। तो अब हम लोग हम लोग देखेंगे इसमें क्या कर रहा है, एक तीर ऊपर लगा है तो अगला तीर नीचे लगा हुआ है, मतलब इसके अपोजिट साइड में, मतलब एक एक तीर अगर ऊपर लगा हुआ है तो दूसरा नीचे लगा हुआ है, विपरीत हो गया, इसको विपरीत बोलते हैं। फिर अगला तीर उसके विपरीत लगा हुआ है, फिर इसके इसके विपरीत अगला फिर से लगा हुआ है, मतलब एक ऊपर एक नीचे, फिर एक ऊपर फिर एक नीचे, ठीक है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन नंबर एक है, ऑप्शन नंबर दो, इसमें देखेंगे एक तीर इस साइड में लगा हुआ है, एक तीर इस साइड में लगा हुआ है, फिर दूसरा तीर भी उसी साइड में लगा हुआ है, फिर इसके बाद अगला तीर इस साइड में लगा हुआ है, मतलब इससे ये मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। अभी हम दूसरा देखेंगे अगला, ये तीसरा ऑप्शन, ये तीर नीचे की तरफ लगा हुआ है, अगला तीर ऊपर की तरफ लगा हुआ है, फिर अगला तीर नीचे की तरफ लगा हुआ है, फिर इसके अगला तीर ऊपर की तरफ लगा हुआ है। मतलब ये पहला वाला फॉलो कर रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो अगर पहले ऊपर लगा हुआ तो अगला नीचे होगा, इसमें पहला नीचे लगा हुआ तो अगला ऊपर हो गया, फिर इसके बाद नीचे है, फिर ऊपर है, मतलब ये वाला ये वाला मैच कर रहा है। अभी हम ये वाला देखेंगे, चौथा, ये ऑप्शन नंबर चौथा है, यानी कि चार है। तो इसमें है, इसमें क्या कर रहा है ये, इसमें जो है एक तीर इस साइड में लगा हुआ है, फिर अगला उसके विपरीत में इस साइड में उल्टा लगा हुआ है, फिर इसके बाद फिर से इसका भी इसके विपरीत में, फिर अगला फिर से इसके विपरीत में। तो ये जो तीर है, तीर इसमें भी यही कर रहा है जो इसमें कर रहा था, जो इसमें कर रहा था, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। तो इसमें, इसमें और इसमें, यानी कि पहला, तीसरा और चौथा किसी ना किसी प्रकार से समान है, लेकिन दूसरे में ये दो तीर एक ही साइड में हो गया है, इस वजह से उत्तर के रूप में आप लोग इसी को लगाएंगे, क्योंकि ये, ये फॉलो नहीं कर रहा है। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे पंद्रह, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या है, ये एक त्रिभुज की तरह ऊपर बना हुआ है, इस पर एक लाइन खींचा हुआ है, इसके ऊपर त्रिभुज बना हुआ है, इसी लाइन पे यहाँ पे वर्ग बना हुआ है, ठीक है। ये हो गया पहला ऑप्शन, कोई दिक्कत नहीं। फिर ये दूसरा ऑप्शन देखेंगे, बस इसको ये लाइन थोड़ा तिरछा खींच दिया है, इसके ऊपर भी त्रिभुज बना हुआ है, और जिस, जिस साइड में, जिस साइड में त्रिभुज बना हुआ है उसके अपोजिट साइड में वर्ग बनाया हुआ है। इसमें भी वही किया है, इसके अपोजिट साइड में यहाँ पे त्रिभुज बना हुआ है, इसके अपोजिट साइड में वर्ग बना हुआ है, ठीक है। अब ये तीसरा देखिए, तीसरा ऑप्शन, इस साइड में ये तीर है, इस साइड में जो है त्रिभुज बना हुआ है यहाँ पे, इसके अपोजिट साइड में बनना चाहिए था इसको, इसके अपोजिट साइड में इसका वर्ग इसके अपोजिट साइड में बनना चाहिए था, या मतलब यहाँ पे बनना चाहिए था, लेकिन ये इसके इसी साइड में बना हुआ है जिस साइड में ये, ये त्रिभुज बना हुआ है। और ये चौथा देखेंगे हम लोग, ये थोड़ा सा अलग है। अब इसको देखेंगे, तीर सीधा बना दिया है, ये जो त्रिभुज इस साइड में बना हुआ है, इसके अपोजिट साइड में वर्ग बना हुआ है। मतलब ये पहला, दूसरा और चौथा फॉलो कर रहा है एक ही कंडीशन को, त्रिभुज ऊपर की तरफ तो ये नीचे की तरफ, इसमें त्रिभुज ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ, ये त्रिभुज इस साइड में है तो ये त्रिभुज जो है वर्ग इस साइड में है। मतलब ये तीनों में समानता है, लेकिन चौथे, तीसरे में, तीस, तीसरे में जो है एक ही साइड में दोनों है, इस वजह से ये अलग है और आंसर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आ रहा होगा। समझ में ना आए जो उसको आप लोग समझा, मतलब कमेंट करेंगे ताकि हम उसको बत-, बता सकें अच्छे से। तो हम लोग पंद्रह क्वेश्चन देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह।
हमने पहले से ही ड्रॉ कर लिया था क्योंकि कल जो है बहुत कम क्वेश्चन हो पाए थे, इस वजह से हमने आज थोड़ा सा इसको ड्रॉ कर लिए हैं पहले से ही, ताकि आप लोगों को अच्छे से और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बता सकें हम और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन समझ सकें, ठीक है। तो ये सोलह नंबर है। सोलह नंबर में ये एक जो है वृत्त बना हुआ है, वृत्त के कोने पे ऐसे बना हुआ है, ठीक है, नोक जैसा बना हुआ है, थोड़ा सा तिरछा करके, बीच में खाली स्थान है। ये समझ लीजिए कि प्लेट है, जो सीडी चलता है उसका प्लेट है मान लीजिए, और यहाँ पे ऐसे कुछ लगा हुआ है, ठीक है। तो ये भी हो गया, ये हो गया क्वेश्चन नंबर पहला, ये हो गया क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है। इसमें भी सेम टू सेम वैसे ही बना हुआ है। अब फिर ये क्वेश्चन नंबर तीसरा, इसमें भी वही बना हुआ है, हमसे थोड़ा सा मतलब अलग बन गया है, लेकिन ये गोला ही है, यानी कि वृत्त ही है, ये भी सभी वृत्त ही है। अब इसमें भी वैसे ही तिरछा किया हुआ है, ठीक है। तो मतलब इसमें और इसमें और इसमें समान है, ठीक है। इसमें चौथे नंबर में देखेंगे हम लोग, चौथे में क्या ये वृत्त तो है, लेकिन यहाँ पे सब में मुड़ रहा है, यहाँ पे मुड़ रहा है, यहाँ पे मुड़ रहा है, बट इसमें इसमें जो है मुड़ नहीं रहा है, ये एकदम सीधा सीधा है, नोक जैसा बना हुआ है। तो इसमें यही अंतर है कि इसका जो है घुमाव नहीं है, बल्कि ये सीधा है। इस वजह से हम लोग आंसर के रूप में इसी को लगाएंगे, ठीक है, आंसर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे। अब हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ये वृत्त बना हुआ है चार, तो हम लोग ये ऑप्शन नंबर एक है, वृत्त बना हुआ है, इसमें कुछ इस प्रकार से निकला हुआ है, ठीक है, इस आकार का निकला हुआ है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, सेम टू सेम वही बना हुआ है, इसमें भी वैसे ही निकला हुआ है। तो इसके अंदर की तरफ कम निकला हुआ है, बाहर की तरफ ज़्यादा निकला हुआ है। इसमें अंदर की तरफ कम निकला हुआ है, बाहर की तरफ ज़्यादा निकला हुआ है। इसमें तीसरे में, इसमें भी अंदर की तरफ कम है, बाहर की ओर ज़्यादा है। इस चौथे वाले में देखिए, चौथे वाले में देखिए, इसमें बाहर की तरफ कम है, अंदर की तरफ ज़्यादा है। आप लोग को दिख रहा होगा चित्र में, आप लोग अपनी किताब में देखेंगे, अरिहंत की बुक ले लेंगे अगर जिसके पास नहीं है, आप लोग ले लेंगे। इसके बाद में आप लोग इसको साथ साथ में अपने किताब बुक में देखते रहेंगे, तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा कि हम पढ़ा क्या रहे हैं, ठीक है। तो इसमें यही चीज़ अंतर यही है कि इसमें अंदर की तरफ कम है और बाहर की तरफ ज़्यादा है। इसमें भी अंदर की तरफ कम है, बाहर की तरफ ज़्यादा है। इसमें भी अंदर की तरफ कम है, बाहर की तरफ ज़्यादा है। इसमें बाहर की तरफ कम है, अंदर की तरफ ज़्यादा है। तो अंतर यही है और आंसर के रूप में हम लोग इसी को चौथे नंबर को लगाएंगे, ठीक है बच्चों। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह, चलो हम थोड़ा सा ऊपर खसका ले रहे हैं इसको। तो क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है, इसमें एक वृत्त बना हुआ है, वृत्त बना हुआ है और प्लस का निशान लगा हुआ है।
और एक जो है बिंदु बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पे बिंदु बना हुआ है, ठीक। तो ये इसमें बिंदु बना हुआ है। अब ये क्वेश्चन नंबर, ये ऑप्शन नंबर एक है, यानी कि विकल्प नंबर एक। इसमें भी वही किया है, एक वृत्त है, इसके बीच में जो है प्लस लगा हुआ है और एक बिंदु लगा हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर दो है। दोनों में लगभग समानता है, इस यहाँ कोने पे बना हुआ है, इसमें ये हुआ है, लेकिन इसमें भी प्लस है, इसमें भी प्लस है, इसमें भी बिंदु है, इसमें बिंदु है। अब हम तीसरे में देखेंगे, तीसरे में क्या कर रहा है, इसमें भी प्लस है और यहाँ पे, यहाँ पे क्या बिंदु लगा हुआ है। तो इस तीनों में समानता दिख रहा है अभी अभी तक। अब हम लोग देखेंगे इसमें चौथे नंबर में, ठीक है। चौथे नंबर में क्या है, इसमें देखिए यहाँ पे होना चाहिए था प्लस, प्लस का निशान यानी कि जोड़ का निशान, लेकिन इसमें जो है बना हुआ है क्या, गुणे का निशान और बिंदु लगा हुआ है। तो ये बिंदु जो लगा हुआ है ये जो है आ, समान है, लेकिन ये सभी में प्लस है, इसमें गुणा है, तो इस वजह से आंसर के रूप में आप लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा ऊपर कर ले रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन उन्नीस नंबर क्वेश्चन, अब इसमें देखिए यहाँ पे त्रिभुज बना हुआ है, और इसके बाद में क्या गुणे का निशान लगा हुआ है, ये ऑप्शन नंबर एक है। और ऑप्शन नंबर दो में त्रिभुज बना हुआ है, या इसमें देखिए पहले में एक बिंदु, एक गोले, गोला लगा हुआ है छोटा सा और गुणा का निशान लगा हुआ है, ठीक है, और ये त्रिभुज है, ऑप्शन नंबर एक है। और दूसरे में देखेंगे त्रिभुज बना हुआ है, एक गोला लगा हुआ, गुणे का निशान लगा हुआ है, ठीक है, इसमें भी वही है लगभग, बस इधर उधर किया हुआ है। और तीसरे नंबर में देखेंगे इसमें त्रिभुज भी बना हुआ है, गोला भी है, पर गुणे का निशान मतलब ये निशान नहीं है, तो गुणे का निशान नहीं है तो इसमें तो अंतर दिख रहा है, ठीक है। ये नंबर चार है। चार नंबर में क्या करेंगे हम लोग, इसमें भी देखेंगे त्रिभुज बना हुआ है, गोला है और गुणे का निशान भी है, तो इसमें तीनों में समानता है, गुणे का निशान है, इसमें नहीं है, इस वजह से आप लोग उत्तर इसी को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट, अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, अगला जो है बीस नंबर, बीस नंबर में देखेंगे हम लोग, ये वाला हम लोग देखेंगे, पहला है, यहाँ पे ये षष्ठ भुज बना हुआ है, यानी कि छः भुजाएं जिसकी है, एक दो तीन चार पाँच छः, इसके छः भुजाएं हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग इसी को, इस वाली लाइन को हम लोग देखेंगे जो फालतू से एक्स्ट्रा लगा हुआ है, ठीक है। तो ये लाइन के बाद एक भुजे पे ये लाइन लगा हुआ है, फिर एक भुजा छोड़ के फिर अगले भुजा के सामने एक तीर ऐसे बढ़ा दिया गया है, ठीक है। ये पहला हो गया। अब हम लोग देखेंगे इसमें दूसरे वाले में दूसरा ऑप्शन, इसमें भी यही छः भुजा बना हुआ है, ठीक है, छः भुजा बना हुआ है। हम लोग, मैं, मैंने बताया कि आप लोग इसी को देखेंगे, ये वाले लाइन को, ये लाइन जहाँ से लगेगा एक भुजा छोड़ के अगला जो भुजा होगा उसी के सामने तीर बढ़ा हुआ है। इसमें देखिए फिर से एक बार देख लीजिए, ये है एक भुजा छोड़ के दूसरा जो भुजा आएगा उसी के सामने तीर बढ़ा हुआ है, ठीक है। अब इसमें देखेंगे, इसमें इसको, इसमें ये लगा हुआ है लाइन, अब इसके बाद में ये एक भुजा छोड़ के इस वाले भुजा से आगे की तरफ ऐसे बढ़ाया हुआ है तीर का निशान, ठीक है। अब ये तीसरा, तीसरा छोड़ दीजिए क्योंकि इसमें फॉलो नहीं कर रहा है, तो हम लोग चौथा पहले देखेंगे। तो इसमें षष्ठभुज है, यानी कि छः भुजाएं हैं। छः भुजाओं में आ, इसमें देखिए यहाँ पे एक तीर लगा हुआ है, आ, तीर लगा हुआ है। इसके बाद में एक भुजा हम लोग छोड़ते हैं, फिर अगले भुजा को आगे बढ़ाते हुए ये जो है तीर, तीर लगा रहे हैं, ठीक है, आगे लगाते हुए तीर लगा रहे हैं। तो पहले में, दूसरे में और तीसरे में ये सभी में फॉलो कर रहा है, बट तीसरे में देखिए ये पहला भुजा है, ठीक है, ये तीर लगा हुआ है और इसके बाद एक भुजा छुटा हुआ है, ठीक है। लेकिन अब ये वाला जो है, जो ये भुजा है, इसको ऐसे आगे बढ़ाते हैं और तीर इस साइड में लगाते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ पे यहाँ तक आया है, फिर ये एक छोड़ दिया है, फिर ये दूसरा वाला भुजा है, ये ऐसे आगे आया है, इसके बाद तीर आगे को लगा दिया गया है। लेकिन इसमें जो है एक तो छोड़ा है, लेकिन इसका इधर होना चाहिए था, ये तीर अंदर की तरफ लगा दिया है। इसमें अंतर यही है, तो उत्तर के रूप में आप लोग इसी को लगाएंगे। समझ में आ रहा होगा आप लोगों को बच्चों। इसमें थोड़ा सा मेहनत बहुत लगा हुआ है, इसमें हमको दो बार मेहनत करना पड़ रहा है क्योंकि इसमें एक बार फिगर बनाना पड़ा है। देखिए किसी न किसी प्रकार से मैं बना दिया हूँ, कुछ ना कुछ तो दिख ही रहा होगा। तो फिलहाल आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने यार मित्र जो भी हैं जो पढ़ रहे हो नवोदय में और प्रवेश लेना चाहते हैं कक्षा छः में, तो आप लोग उनको बताइए और एक क्लास दिखाइए, शेयर सब्सक्राइब भी करवाइए, ताकि हम लोग, मुझे अच्छा लगे, मोटिवेशन भी मिले, ताकि मैं अच्छे से पूरे वीडियो को, पूरे किताब को पढ़ा सकूं अच्छे से, ठीक है। तो अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में क्या है, इक्कीस में ये यहाँ पे एक समझ लीजिए ये शर्ट है, शर्ट हाफ शर्ट है या टी शर्ट मान लीजिए, ये टी शर्ट है, ये क्वेश्चन नंबर एक टी शर्ट हो गया। ये एक फ्रॉक है, ये किसी बच्ची के लिए समझ लीजिए, ये लड़कों के लिए, ये लड़कियों के लिए फ्रॉक है। और ये वाला ये समझ लीजिए बंडी है, ये भी बंडी है, ये भी बंडी है, ये ठीक है, ये कॉलर वाला, ये बिना कॉलर वाला, ठीक है, ये तीसरा नंबर है। ये सभी, ये भी बंडी, ये फ्रॉक, ये भी बंडी, ये जो है ये है ऑप्शन नंबर चार, ये है पैंट, ठीक है। ये सभी ऊपर पहनने वाले कपड़े हैं, ठीक है। ये पहला ऊपर कपड़ा पहनने वाला है, ये भी ऊपर पहनने वाला है, ये भी ऊपर पहनने वाला है। लेकिन ये जो है पैंट है, ये जो पैंट शर्ट के नीचे पहना जाता है, यानी कि उसके बाद जो पहना जाता है ये होता है पैंट। तो इसमें आप लोगों को पता चल रहा होगा ये अलग है क्योंकि ये पैंट है, ये सब शर्ट है, यानी कि शर्ट है, ये ऊपर पहनने वाला चीज़ है, इस वजह से आंसर के रूप में आप लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे हम लोग। तो ठीक है बच्चों, क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, ठीक है। ये है क्वेश्चन नंबर बाईस, ये बना हुआ है वृत्त, यानी कि गोला बना हुआ है, इसको आठ भागों में काटा गया है। गिन दे रहे हैं हम लोग, ये ऑप्शन नंबर एक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ भागों में काटा हुआ है, सभी आठ भागों में कटे हुए हैं, ठीक है। अब इसमें से कालिक जो पोता हुआ है, दो भाग कालिक पोता हुआ है, मतलब ये काला किया गया है, दो भाग ये काला किया गया है, ठीक है, ये वाला भाग, ये वाला भाग काला किया गया है। तो इसमें देखिए इसके सामने होना चाहिए था, इसमें ये बगल है, ठीक है, सामने नहीं है, ठीक। अब हम लोग दूसरे में देखेंगे, दूसरे में इस वाले में क्या कर रहा है, ये इसी जो ये कालिक पोता हुआ है, आठ भाग में कटा हुआ है जो, इसी के जस्ट सामने ये का, ये जो है कालिक, इसके सामने, इसके सामने ये कालिक लगा हुआ है, ठीक है, इसमें सामने सामने लगा हुआ है। तीसरे वाले में हम लोग देखेंगे, तीसरे वाले में क्या कर रहा है, इसमें भी सेम टू सेम वही कर रहा है, कालिक जो है यहाँ पे लगा हुआ है और इसके सामने भी यहाँ पे कालिक कालिक लगा हुआ है, ये घुमा रहा है लेकिन सामने सामने ही इसका कालिक लगा हुआ है। ये चौथा नंबर देख लीजिए, अगर इसमें ये, ये यहाँ पे है तो इसी के जस्ट सामने ये वाला है कालिक लगा हुआ है। तो इसमें सभी में, इसमें भी सामने है, इसमें भी सामने है और इसमें भी सामने है, लेकिन पहले वाले में सामने नहीं है, इस वजह से आंसर के रूप में हम लोग पहला लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर बाईस। तो क्वेश्चन नंबर बाईस जो है ये एक, अ, आयत बना हुआ है, इसके बाद में दो भागों में इसको काटा गया है विकर्ण के रूप में, और इसके किसी ना किसी भाग को, एक भाग को आगे की तरफ बढ़ा दिया गया है, ठीक है। बीच से विकर्ण होते हुए काटा गया है, इसके बाद में एक भाग बढ़ा दिया गया है, ठीक है। इसमें भी वही किया है, विकर्ण के रूप में कटा हुआ है और एक भाग ऊपर बढ़ा दिया गया है, दूसरा है ऑप्शन। इसमें देखिए, इसमें विकर्ण कर रहा है लेकिन इसमें बीच से काट रहा है, ये विकर्ण नहीं बल्कि ये चार भागों में काट रहा है और बराबर बराबर भागों में काट रहा है और एक निकला हुआ है, बट इसको इस प्रकार से विकर्ण होना चाहिए था। तो ये वाला अलग है, अभी इसको देखेंगे, फिर ये वाला देखेंगे आयत, ये चार नंबर, इसमें भी विकर्ण देखिए कोने कोने से मिलाया हुआ है, बीच से कटा हुआ है। तो ये जो है विकर्ण, इसको विकर्ण कहते हैं, जो इ-, इ-, इस भाग से यहाँ तक आता है, इस भाग से यहाँ तक आता है। इसमें देखिए विकर्ण नहीं है, आधे से, मतलब जो भुजा है इसके आधे से, ये इसमें जो है सभी में कोने से जो है कटा हुआ है, ठीक है। तो इससे आप लोगों को अंतर पता चल रहा होगा कि इसमें आंसर के रूप में हम लोग इसको लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये इसके जो भुजा के आधे से कटा हुआ है और इसमें सभी में इसके भुजा के कोने से कटा हुआ है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे अगला, अगला जो है, अगला जो है ये है चौबीस नंबर, चौबीस नंबर क्वेश्चन है। चौबीस नंबर क्वेश्चन में देखेंगे हम लोग क्या है ये।
ऑप्शन नंबर एक, ये त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर एक त्रिभुज है, मतलब दो त्रिभुज है, एक त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर त्रिभुज है। फिर इसके बाद में वृत्त, वृत्त के अंदर एक वृत्त है, मतलब जो है वही एक अंदर और है, ठीक है। इसमें भी जो वृत्त है उसके अंदर एक वृत्त और है। इसमें देखेंगे, इसमें देखेंगे तीन नंबर, इसमें वृत्त है, इसमें भी वृत्त है, बट उसके पैर मतलब उसके समांतर नहीं है, ये उल्टा है, ठीक है। ये इसका नोक ऊपर की तरफ है, इसका वाला नीचे की तरफ है, ठीक है। ये थोड़ा सा अलग है। ये चौथा नंबर देखेंगे, ये जो है वर्ग है, इसके अंदर भी वर्ग बना हुआ है, तो मतलब ये भी समान है, ये भी समान है, ये भी समान है, क्योंकि इसमें देखिए, इसमें जो है इसका तीर ऊपर की तरफ है, इसमें भी तीर ऊपर की तरफ है, लेकिन इसमें इसका तीर नीचे की तरफ है, तो इसमें अंतर यही है। तो आंसर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे तीसरे नंबर को, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। पच्चीस है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, यहाँ पे कुछ बना हुआ है, कुछ ना कुछ आकार बना हुआ है और हम लोग उसी के माध्यम से जो है जो है जवाब देंगे। तो देखेंगे ये ऑप्शन नंबर एक, ये दो, ये तीन, ये ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे, ये देखिए नुकीला पदार्थ है, ये भी कटने वाला नुकीला पदार्थ है, ये भी कटने वाला नुकीला पदार्थ है, लेकिन ये नुकीला नहीं है, ठीक है, इसमें नुकीला नहीं है, ये पकड़ने वाला है। तो इस वजह से ये जो है आंसर के रूप में हम लोग इसको लगाएंगे। समझ में आ रहा है ना। इसमें ये समझ लीजिए नोकीला पदार्थ है, ये भी काटने वाला चाकू लग रहा होगा, ये चाकू ही है, और ये नुकीला पदार्थ है भाले जैसा, और ये ये जो पकड़ने वाला पिलास जो कहते हैं इसको, या फिर पकड़ वगैरह जो भी आप कहते हो अपनी भाषा में, तो वही है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे दूसरा, आ, दूसरा जो है छब्बीस नंबर क्वेश्चन। छब्बीस नंबर क्वेश्चन में ये पहला पहला है, पहला ऑप्शन ये चम्मच है। मैंने चम्मच बनाने का प्रयास किया है तो अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, तो आप लोग समझ जाइएगा कि ये चम्मच है। ये चाकू मान लीजिए, ये थोड़ा नुकीला पदार्थ है, कटने उटने वाला होगा कुछ, तो ये नुकीला पदार्थ है, ये दो दूसरा हो गया। ये तीसरा एक कांटा चम्मच है जिसे चाउमीन वगैरह खाया जाता है, तो आप जो भी समझें इसको, ये चम्मच ही है, मैंने इसको सही से बना नहीं पाया हूँ, तो ये जो है ये जान लीजिए कि वही है, क्योंकि कांटा चम्मच ही है। और ये बाल्टी है, मैंने बाल्टी बनाने का प्रयास किया है तो बहुत अच्छा नहीं बना हुआ है, तो ठीक है, ये बाल्टी है। तो आप लोग देखिए ये ये चम्मच है, ये खाने वाला चीज़ है, ये समझ लीजिए नुकीला पदार्थ है, इससे भी कांटा चम्मच इसको भी बोलते हैं, ऐसे मतलब धंसा के फिर खाया जाता है, ठीक है। तो ये भी हो गया। और ये भी इसमें इसको भी कांटा चम्मच बोलते हैं जिससे चाउमीन वगैरह खाया जाता है। लेकिन ये जो है ये रखने का सामान है जिसमें पानी वगैरह भरा जाता है या कुछ ऐसे चीज़ रख सकते हैं इसमें जो इसको स्टोर किया जा सके, पानी दूध या कुछ भी रख सकते हैं इसमें। तो ये सभी खाने वाली चीज़ है, ये इसको रखा जाता है इसमें, तो आंसर के रूप में आप लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। आप छोटा भी बड़ा करके इसको लगा सकते थे क्योंकि बाल्टी बड़ी होती है, ये सब छोटे हैं, तो ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में आप लोग हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हम लोग देखते हैं कि इसमें एक ऊपर से नीचे लकीर बना हुआ है, उसके एक साइड में गोला बना हुआ है, दूसरे साइड में बिंदु लगा हुआ है, फिर दूसरे साइड में बिंदु लगा हुआ है, एक साइड में गोला लगा हुआ है, ठीक है। इसमें भी ये ऑप्शन नंबर एक हो गया, ये ऑप्शन नंबर दो। इसमें क्या कर रहा है, ये एक लाइन है, एक बिंदु, इसके नीचे गोला, फिर गोला, फिर एक बिंदु, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये फॉलो कर रहा है, एक बिंदु एक गोला, एक बिंदु एक गोला, एक बिंदु एक गोला, ठीक है, लगा हुआ है। इस वाले में देखिए, इसमें एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, एक गोला, ये थोड़ा सा अलग है। चलो इसको देखते हैं, एक बिंदु एक गोला, एक गोला एक बिंदु, तो तीनों पहला दूसरा और चौथा फॉलो कर रहा है, ठीक है, पहला दूसरा और चौथा फॉलो कर रहा है, लेकिन तीसरा जो है इसमें तीन बिंदु लगे हुए हैं और इसमें गोला होना चाहिए था, आ, कम से कम यहाँ तो होना ही चाहिए था, इस वजह से ये जो है गलत है, गलत हो तो इस वजह से हम लोग आंसर के रूप में इसको लगाएंगे क्योंकि ये अलग है, अलग वाले को हम लोग आंसर लगाते हैं, ठीक है, गलत नहीं रहता है, अलग रहता है, अलग होने की वजह से हम लोग आंसर के रूप में उसी को लगाते हैं। तो ये हो गया सत्ताईस क्वेश्चन, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। अब हम लोग लगाएंगे अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन। तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कुछ ड्रॉ किया हुआ है, इसको भी तो ठीक है, हम सेट कर ले रहे हैं पहले इसको, ठीक है, आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा। तो ये अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में ये पहला ऑप्शन है, ये त्रिभुज बना हुआ है, दूसरा ऑप्शन है वृत्त बना हुआ है, और तीसरा ऑप्शन है ये आयत की तरह बना हुआ है या वर्ग की तरह बना हुआ है, थोड़ा सा तिरछा है। और ये वाला चौथा नंबर, चौथा नंबर ये ये जो है वर्ग वर्ग बना हुआ है। आप लोग इसमें देखिए, इसमें देखिए यहाँ पे इसमें जो है पहले में एक दो तीन यानी कि भुजा से बना हुआ है पहला वाला, इसके बाद तीसरे में एक दो तीन चार, ये भी भुजा इसमें भी है, एक दो तीन चार इसमें भी भुजा है, यानी कि पहला तीसरा और चौथा ये जो है भुजा से बना हुआ है। लेकिन ये दूसरा ये ये भुजा से नहीं बना हुआ है, इसको आप भुजा नहीं कह सकते, ठीक है, ये सर्कल बना हुआ है, गोला बना हुआ है, इस वजह से ये अलग है, ठीक है। तो आंसर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। दूसरा अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस, ये ऊँट बना हुआ है, ये ऑप्शन नंबर एक है, ये दूसरा ये नाक है, तो ऐसे ही बना हुआ था तो मैं भी ऐसे बनाने का प्रयास किया हूँ। तो ये नाक है, दूसरा ये हाथ है, बनाने का प्रयास किया हूँ, तो ये हाथ है, तीसरा है, और ये आँख है, ठीक है, ये है आँख, आँख जो है ये ऑप्शन नंबर चार, ठीक। ये आँख है, हाथ है, नाक है और होंठ है। तो इसमें जो है चार, चारों आप लोगों को दिख रहा होगा अच्छे से। तो आप लोग इसमें अंतर कैसे ढूंढेंगे? इसमें अंतर देखिए, ठीक है, यहाँ पे देखिए, ये जो मुंह, आप इसको कह सकते हैं मुंह खाने वाला है, ठीक है, आप मुंह से खा सकते हैं, बोल सकते हैं, ठीक है, ये खाया जाता है। नाक से सूंघ सकते हैं और आँख से देख सकते हैं, इसको ज्ञानेंद्रियाँ बोलते हैं, ठीक है। खाने वाला, सूंघने वाला, देखने वाला, महसूस करने वाला, ये सब जो है ज्ञानेंद्रियाँ, इसको ज्ञानेंद्रियाँ कहा जाता है। इसको मुंह से खाया जाता है, नाक से सूंघा जाता है, आँख से देखा जाता है, ठीक है। लेकिन हाथ, हाथ का काम अलग-अलग होता है, कुछ भी आप कर सकते हैं, हाथ का एक ही काम नहीं होता है। आप हाथ से जो भी करवाना चाहते हैं आप हाथ से वही करवा सकते हैं, लेकिन इससे आप देख सकते हैं, इससे आप सूंघ सकते हैं, इससे आप खा या बोल सकते हैं, बस, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इस वजह से ये जो है ऑप्शन के रूप में यही सही है, ठीक है, ये अलग है, इस वजह से ऑप्शन ये सही है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस है, ये पहला ऑप्शन है, ये है पूड़ी, पूरी लिखा हुआ है, ठीक है, पूड़ी ही है जो छोटा-छोटा बना के खाया जाता है, ठीक है, आ, छान के तेलों में। तो ये पूड़ी हो गया, दो पूड़ी, ठीक है। ये प्लेट है, तो थोड़ा सा गड़बड़ बन गया है, तो आप लोग समझ जाइएगा प्लेट है, इसी वजह से लिख, लिखना पड़ गया, लिखा भी था उसमें। तो ऑप्शन नंबर दो, ये रोटी है, तो ठीक है, ये रोटी है, ये ऑप्शन नंबर तीन है। ये पराठा है, जो इसे त्रिकोणा जैसे बनता है पराठा, आप लोग देखे होंगे, ये पराठा है, ये ऑप्शन नंबर चार है, ठीक है। तो ये पूड़ी खाया जाता है, रोटी खाया जाता है, पूड़ी भी, अ, पराठा भी खाया जाता है, ये पराठा है, पराठा भी खाया जाता है, लेकिन प्लेट, प्लेट में रख के खाया जाता है, ना कि प्लेट को खाया जाता है, ठीक है। ये बर्तन है, बाकी सभी खाने वाले पदार्थ हैं, तो आंसर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दूसरा हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहें और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.